हेलो नमस्कार मेरा नाम दलबीर है और मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है और आज मैं आपके लिए खिती से जूड़ी एक नई वीडियो लेकर आया हूं इस वीडियो में मैं आज आपको बताता हूं कि बादरा की बिज्याएके समय कौन-कौन सी सावदा ने रखे जिससे कि बीजगाओं कोन सोपरतिसीदब को जिससे कि हमें कम समय में ज्यादा से ज्यादा फसल की पैदावार प्राप्त हो जिससे कि हमें एक अच्छिन कम प्राप्त हो इस वीडियो को अंतक जुरूर देखे ताकि आपको खेती से जुड़ी से भी जानकरी प्राप्त हो अगर आप चैनल पर नए हो तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक शेयर तथा चैनल को सब्सक्राइब जुरू करे ताकि अन्य किसानों को खिती से जुड़ी सुभी जानकारी पराप्त हो और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे चलो चली ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं बाजरे की खिती की पूरी जानकारी बाजरे की खिती सिचित था ऐसे सिचित चेतरों में किजाती है अधिक बाजरे का अउत्टपादों और लाबेतू उन्नत तक्निके अपना आपसक है भारत दुनिया का अगनी बाजरा उत्पातक देश हैं यहां लग बग 85 लाक एक्टेक छेतर में बाजरा की खेती की जाती है जिसमें से 37,36 राजस्तान, माराष्ट, गुजरात, उत्रपदेश, एम, अरियाना राज्यों में हैं देश के सुसक थथा, एसुसक छेतरों में यह प्रमुखाद्य है और साथ ही पस्वों के पोस्टिक चार उत्पादन के लिए भी बाजरा की खेती की जाती है पोस्टन के दुष्टी से जहां इसके दाने में पैसाकरत अधिक प्रोटीन वसा मिलती है वहीं कर्वाइटेट खनीज तत्तो केल्सिम, करोटिन, राइबोफलेविन, विटामिन वी और नियाशिन, विटामिन विटामिन वी शिक्स भी परचूर मातरा में पाय जाती है गेवं एम चावड के बेशा बाजरे में यह लो तत्तो भी अधिक होता है अधिक उर्जाओ, नेके कारण बाजरे को सर्दियां के मौसमें खाने में अधिक उप्योग किया जाता है बाजरा के चानरे में प्रोटिन, कैल्सिम, भास्पोस और करनीज लवन उप्योग मातरा में एम आइड्रोरसैनिक अमल सुरुख्षित मातरा में पाया जाता है परमदर नहीं होने से इस फसल की पैदावार अन्य खरीब की अनाजवाली फसलों की तुलना में कम हो जाती है परन्तो यदि सही किसम का चुनाओ और ख्यत्ति के लिए उन्नत तकनिक के और पौद सरक्षन तकनिक के या अपनाए जाए तो बाजरा की पैदावार में लेखनी अवद्दी की जा सकती है इसमें बाजरा से जुड़े ख्यत्ति की जानकारी का लेख है बाजरे से जुड़े ख्यत्ति की हर जानकारी बाजरे की बिजाई का समय आ गया है किसान उनत किसम की बिजाई कर मुनाफ़ा कमा सकती है संकर बाजरा का बिज हर साल नया लेकर ही बिजाई करे शित्चित छेत्र में आप इसकी मई मा में बिजाई कर सकते हो बाजरे की बिजाई जुन मा से पंदरा जुलाई तक कर सकते है बिजाई से पुरो बिज को उपचार करना ना बुले बिज उपचार के लिए 10% नमक के गोल यानि 10 लेटर पाने में एक किलोग्राम नमक में बाजरा में बिज को थोड़ा थोड़ा डाल कर आज से इलाई चेपा के पिंड थता तेटे वे बदातों को निकाल का नश्ट कर दे इचे बेठे वे बारी बिजो को साप पानी से तीन से च्यार बार अच्छी तरह दोकर चाह में शुका ली खेत का चुनाओ इसके बाद हम बाजरा की बिजाई के लिए खेत का चुनाओ करते है अगर पहले उस खेत में सर्शो की बिजाई की थी तो सर्शो के पानों को रोटा बटर की साथा से एक दो बार अच्छी तरह से जूताई कर दे ताकि सर्सों के पानना अच्छी तरह मिट्टी में मिल जाए फिर आप हैरो की साथा से उसकी एक दो बार अच्छी तरह जूताई कर दे फिर आप लेजर लेवलर की साथा से खेत को समतल कर दे ताकि खेट किसी चाई अच्छी तरह से हो सके मिट्टी की जांच सबसे पहले अपने खेट की मिट्टी की जांच करवा ले जिससे हमें या पता चल जाता है कि मिट्टी में किन किन पहुशक तत्तों की कमी है और खेट की मिट्टी किन किन फसलों के लिए उप्यूकत है और इ इसका प्याचमान कितना है पाने के जांच अगर आप फसल की विजाई के लिए नेरी पानी का इस्तेमाल करते हैं तो यह सभी प्रकार की फसलों के लिए अच्छा है अगर आप बारिस के पानी से फसल की सचाहिए करते हैं तो भी यह सभी फसलों के लिए अच्छा इसमें 20 ग बाजरा की विजय के लिए बूमी बाजरा की पसल सभी अच्छी जल निकास वाली सभी तरह की बूमी में की जा सकते है पर बलुई दो मट मिटी इसके लिए शरोगत माया बाजरा के लिए बाजरा के लिए बाजरा की खेटे गर्म जल वैयुद 400-600 mm वर्षावाले चेतरों में बलीब बाति की जा सकती है 32-37 से ताबमान बाजरे के लिए उप्यूकत मानना गया है यदि पुश्पन अवस्ता में वर्षा जाए या फारोशी सिचाई कर दी जाए तो फूल दूल जाने के कान बाजरे में दानों का बराव कम हो जाता है बालियो में दाना बढ़ने के वस्ता में यदि नमे अद्धिक हो और तामान कम हो तो अरगट रोक के प्रकौपोने की स्वावना जदा बढ़ जाती है फसल पदतिया बाजरा की फसल के साथ यदि दलननी फसल जैसे मूं, गुवार, अरर, मोट और लोबिया को अंता फसल के रूम में बोया जाए तो ना के बाजरा की उतपाद में वर्दी होती है बलकि दलनों के काण मिट्टी की उरुपता में भी सुधार होता है और अत्रिक दाल उतपादन से कर्शकों के आयो में भी वर्दी होती है साथ ही दलन वर्गिये फसले अधिक नाइट्रोजन सित्थी करण करती है जिसे मिट्टी में नाइट्रोजन बट जाती है फर सुरुप उरुपों से नाइट्रोजन कम देनी पड़ती है जिसे कर्शी की लाकत में बहुत कमी अथिये हैं फसल चकर मिट्टी के उरुकता बनाए रखने के लिए फसल चकर पनाना मत तुप्रून है बाजरे के लिए निर्म एक वर्ष है फसल चकरों को पनाना चीए जैसे बाजरा गेहु या जो बाजरा सरसों या तारा मीरा बाजरा चना मतर या मसूर बाजरा गेहु या सरसों या गरिश्हमकाली मूंग बाजरा की उन्द किसमे अलग-लग राजीयों की बाजरा की व्सक्रीकत किसमे अलग-अलग है जैसे राजस्तान, माराष्ट, गुजरात, उत्रपदेश, रियाना, करनाट, अंदरपदेश, तमिलाट, अमें विजय के लिए उनत किसमों का ही चुनाओ करना चाहिए क्योंकि ये कम समय वा कम कर्च में जादा से जादा उत्पादन देती है में विजय के लिए उपचारित विज का ही प्रियोग करना चाहिए, एक अंकड के लिए विजगी माफतरा लग वग डेड़ से डाई किलो प्रियापत रहती है, यह विजगी वराइट्टी पर निरबर करता है, अगर आप संकर किसमों के विजगी विजगी करते है तो लग व परियाणा के लिए अचसी 10 अचसी 20 पूचा चार्सों त्रिराद़ाइस पूचा 318 122 238 A stage 262 298 Elsibly 666 इंप्रूव उचारी सच अजिगी वरायट्टी है, अललग अलग वराइट्टी है, sa姜siGL 1990 है, poHeinner 68, poHeinner 62, सुज्दाण में 24 अलग अलग वराइटीया है यह आप अपने चैतर के साफ से प्रियोग कर सकते हैं इसके बाद हमें अच्छी तरके से खेत की त्यारी कर लेनी है गर्मियों में घरी जुताई करें अधिम जल निकाश के लिए खेत को समतल कर लें बाजरा की अच्छी पसल ल अन्तिम जुटाई से पूरो डालने चाहिए बाजरे की खेती सुन्य जुटाई विद्धी द्वारा भी सवता पूरूत की जा सकती है, इसलिए खेत को सम्तल करना थता मिट्टी पर पूरो फचल कि उसेसो का आवरण करना ना लापर्द होता है। अब बात करते हैं फचल की बाजरे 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 की बा वे पुद्दे घन्य हो तो पुद्दों की सेटाई कर देनी चाहि है और पुद्दे की दूरी 6-10 cm रखनी चाहिए जिस्सेद परती एक चितर में एक पॉइंट पर चेतर से दो लाग पोदे परती एक्टर पराप्त हो सके इस संख्या में पोदे लगाने से बाजर की अधिक्तम पजली जा सकती है फसल की रुपाई यदी मानसुन देरी से आए या किनी कारणों से समय पर भुआई ना कर सके तो बाजरे की फसल को देरी से बोने के अफिशा उसकी रुपाई करना दिकला पर दो गया है एक एक्टेर से तर में पोद रुपाई के लिए लगबग 500 वरक मेटर से तर में दो से तीन किलोग्राम वीजू प्योग करते हुए जूलाए मां के पर्थम सप्ता में नर्स्री त्यार करने चीए पोद्दे के अच्छी पड़वार के लिए बली प्रकार से खेत की त्यारी करें बारा से पंदरा किलो यूरिया डाले दो से तीन सप्ता बाद पोद्दे की रुपाई मुख्के खेत में करने चीए जब पोद्दे को केरियों शुकाड़े तब जोड़ों की सतिकम करने के लिए ध्यान रखे की नर्स्री में प्रह पतनमी हो जहां तक संबह हो रुपाई वर्षा वाले दिन ही करने चीए बाजरे की रुपाई की निमलक थलाब है रुपाई विद द्वारा बाजरा वगने से जुलाई की तीसरी सब्ता से मागे पर्तम पकवाड़े तक रुपाई कर अच्छी पादावार लिजा सकती है बाजरे की रुपाई वाली फचल सिखरे पकती है और बाद में कम तामान हो जाने पर भी फचल पर पर्तिकल परव बाजरा का उत्पादन भी अधिक होगा उल्लाब में वर्दी होगी अब बात करते हैं पोशक्ततन प्रबंदन की सिखरे चेत्रों में मिट्टी प्रिक्षन के दारपा संतुलक उरुका प्रियोकन अधिकला पर होता है परन्तु यदि मिट्टी जांत परना मुपलब दनी ह तो शेच्षेत्रों के लिए नाइट्रोजन 80 kg प्रियापत रता है अगर आप बिरानी शेत्र में इसकी विजाय करती है तो 40-60 kg नाइट्रोजन पस्पोर 30 kg प्रियापत रता है सिसित थता आई सिसे छेतरों में जस्ते की कमी हो तो पांच किलोग्राम जस्ता परती एक्टर की दर्से दे जया उरुक जैसे अलजोस पिरियम वाइ फासपोरों को लग जैसे उरुकों के द्वारा बीजुपचार परके बवाई करना पसर के लिए अधिक तलाप प्रदोता ह सिसित दोनों प्रिष्टियों में नाइट्रोजन की अद्धी मातरा और फासपोरों को पुटा जस्ते की पूरी मातरा लगबग तीन से चार संटिमेंट कराई पर मिट्टी में डालने चाहिए नाइट्रोजन की शेस मातरा बवाई से 30 से 35 दिन बाद मिट्टी में प्रिष्टियों कल्चर से उपचार करते हैं शिची शेतरों में एक से दो शिचाई बाजरे की की जा सकती है यह आप 30-30 दिन के अंतराल पर कर सकते हो बिरानी शेतरों में शिचाई वर्षा के उपर नेर्वर करती है अच्छी वर्षा हो जाई तो फसल की शिचाई का होना तिक आने पर दे है अता यह दिस शिचाई का सुरूत अपलो दो तो इन वहस्तों पर शिचाई करना अलाब पर दोता है बाजरा जल ब्रहों से भी परभाईत हो ज़ता है इसलिए जल निकास का समुचित प्रबंद और आफशक खर्पत्वार प्रबंदन बाजरे की की फसल में खर्पत्वार नियंदन के लिए एक किलोग्राम एटराजिन या पैंडा मेली थे आन पचास से अंसो से शच्छो लिटर पानी में गोल मिला कर पड़ती है एक्टरदस्क से चिटकाओ करना चाहिए यह चिटकाओ बुआई के बाद अंकुर्ण से पूरो करते है इसके साथ साथ बाजरे की बुआई के 20 से 30 दिन बाद कुर्पी अगसोले की साहता से खर्पतवारों को निकाल देना चाहिए अब बात करते हैं किट परबंदन की नंबर एक दिमक नंबर दो तना मक्षी नंबर तिन सपेद लट दिमक इस पर को रोकने के लिए 2 किलोग्र इसकी रोक थाम के लिए 15 किलोग्राम परते एक्टर दर से आप फुरट इस्तेमाल कर सकते हो नंबर तीन सपेद लट या लट पुद्ध की जोड़ों को काटकर फसल के विविन वस्ताओं में बाजरे को नुक्सान पुचाती है इसकी रोक थाम के लिए 3 परसेंट या फु इसकी रोक थाम के लिए आप सुद्यव प्रमानित भी जोका ही उप्योग करें नंबर दो अर्कट यह रोग बाली मनते समा बाजरे को नुक्सान पचाता है रोग पुद्धों में बाल्यों पर सहद जैसी च्पी बुंदे दिखाई देती है सहद के समान दिखने वाल या परदात कुछ दिनोबाद सुकर काड़ा पड़ जाता है इस जहरीले परदात को अर्कट के नाम से जाना जाता है जो मनों और पसुद्धों के लिए निकारक होता है बाजरे की संकर की सुमों में यारोग अधिक पहलता है रोग ताम पसल की भुवाई उन्चित समय पर कर प्वाई करने से फचल में फूलात समतामान कम नहीं होता हुराद तब यह दिखनी होती जिससे रोग प्रकॉकमर रहता है स्थिद्यों पुर्मानित विजु का ही उप्योग करें उप्योगत फचल कर पनाए खेत में रोग गस्त वालियों को काट का जला देना चाहिए वि बात करते हैं बाजरे की पैदावार यह दि उप्रोकत अधुनिक विद्य से बाजरा की फसल ली जाए तो इसी शेतरों में इसकी उपच तीस से पंतारीस क्यूंटल और 90-100 क्यूंटल सुका सारा प्ट्टे एक्टष पराप्त होता है और ऐसी में 20-30 क्यूंटल प्ट्टि एक्टर दाना होए 20-60 क्यूंटल सुका सारा मिल जाता है बाजरे का बंढ़ान बाजरे के दानों को अच्छी तरह से दूम है और दानों में नमे के मातरा आठ से दर्फ पतिस्थ होने पर ही उप्युकस्तान पर पंडारन करें अगर ये मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक को सेर्फ करना चैनल को स्क्राइब जरूद रही है